सरकारी युजनम याश्वी को स्वागा थे तो इस वक्त की खाद एवम प्रभोक्ता संग्रक्चन पिभाग बिहार सरकार की ओर से बिहार रासन कार्ड को लेकर सबसे बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि यहाँ पर रासन कार्ड यहाँ पर एक सीप्ट होना सुरो हो गया काफी सारे जैसे में आप लोग की पाता है कि बिहार में रासन कार्ड जो है ओनलाइन होना सुरो हो गया है काफी सारे लभारतियों ने अपना रासन कार्ड ओनलाइन भी किये और कर भी रहे है जिनका यहाँ पर आप सतियापन होना सुरो हो गया है जो भी लभारतियों ने आप लोग की कहां से और कीज परकार से यह स्टेटास को चे करना है, जो ओनलाइन खुद से घर बैठे, ओनलाइन अपलाई किये है, तो आप सारे लाव भार्थियों का मन में डाउड था कि ओनलाइन हो रहा है, तो कीज परकार से राशनकार्ड बनेगा, या reject हो जाएगा या नहीं होगा तो finally यहाँ पर extinct होना सुरो हो गया है सत्यापन भी होना सुरो हो गया है आप को कीज परकार से आप लोगो को Hello कर रहा है कि आपका राशन काड नंबर को generate किया जाएगा और आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा तो चलिए मैं फाइनली इस वीडियो में step by step जो है चिये करके में लाई पूरूप दिखाने बाला हूँ तो आप लोग इसे वीडियो को बीना इसकिप किये वे सूरो से लेकर आन तक जरूर देखेगा तो सबसे पहले अपने phone में कोई से बराज़ोर को इपन कर लेना है और search type में सरकारी center लिकर search करना है जैसे सरकारी center लिकर search करेंगे सरकारी center राजाएगा इस पर आप लोग की click कर दिना है अब जैसे इस पर आप लोग की click करेंगे इस परकार से इंटरफेस open होगा आपको उप तो मूर पर किलिक करेंगे कुछ इस पर कार्स in-terface उपेन होगा क्योंकि वो link यहां पर नीचे चल गया है तो आपको उपर के तरप स्क्रॉल डान करना है और नीचे आप लोगो को आना है यहां पर आप लोग को देखने को मिल जाएगा जैसे हम यहां पर आप लोग देख सक करना है और नीचे आप लोगों की आजना है अब जैसे नीचे आएंगे तो आपको क्या करना है यहां पर जो है आपको सबसे पहले लॉग इन होना परेगा लॉग इन होने के लिए जो आपको क्या करना है पॉब्लिक लॉग इन यहां पर लोग इस पर किली करेंगे तो कुछ इस परकार से इंटरफेस open होगा, यहां पर देख सकते, तो सबसे पले आप आवेदान किये होंगे, तो आपके पास जो है, login ID और password होगा, तो आपको इस box में fill up कर लेना है, आपको होगा, यहां पर मैं fill up कर लिया, उसके बाद एक केपचा को आप लोग को क्या करना है, इस के करना है, यहाँ पर गोले दीख रा है, इस पर जो आप लोगे तो आप लोग को एक बार touch करना है, जैसे touch करेंगे तो कुछ इस परकार से इंटरफेस open होगा, यहाँ कि याँ पर क्की स्थिपट किया गया है, तो फीर से मैं यहाँ पर बैक आझाता हूँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर एकसीपटेड़ बाई SDO, अगर आपको इस परकार से अपलिकेशाण एकसीपटेड़ यहाँ पर SDO द्वारा दिखा रहा है, तो आपको यहां पर SDO द्वारा जो यहां पर accept कर दिया गया है बहुत जल जो आपको राशन कार्ड नंबर जो है generate कर दिया जाएगा आपको जारी कर दिया जाएगा और EPDS के साइड पर भी आप लोग का list भी जारी कर दिया जाएगा उस लिस्ट में आपका नाम भी सामिल हो जाएगा तो आपको कुछ दिन वेट करना यहाँ पर सतियापन शुरो हो गया है तो आप लोग इस परकार से चेक कर सकते है में फांडा यहाँ पर SDO द्वारा ही रहता है अगर फिर से आप दुबारा चेक करेंगे तो यहाँ पर अप्लिकेशन एक्सिप्टेट बाई SDO द्वारा जो यहाँ पर सो करेगा तो आपको बिल्कुल घबराने की कोई जरूत नहीं है कुछ दिन फेट करना है आपका रासन कड नंबर जनरेट कर दिया जागा और मिल भी जाएगा आप लोग अपना रासन भी ठाओ करना है आप लोगों की कोई भी फर्म, कोई भी अप्लिकेशन कहीं पर बलाओ को RTPS काउंटर में कहीं पर भी आप लोग को जामा करानी की कोई जरूत नहीं है सिर्फ आपको ओनलाइन आवेदन करना है और कुछ दिन के बाद यहाँ पर एस्टेटस चेक करना है